Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए यूपी Police Constable के रिगार्डिंग Hindi का मॉक टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्ति कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने निम्नलिखित में से आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा बतानी है, कौन सी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी बताइए कौन सी व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका गंगा। गंगा शब्द जो है वो एक व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जबकि नदी, गाय और आम ये तीनों के तीनों जातिवाचक संज्ञा में चले जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष है? विशेष शब्द वह शब्द होता है सेंटेंस में जिसकी बात की जाती है उसको विशेष कहते हैं, या जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको विशेष कहते हैं। विशेष की अगर परिभाषा मैं आपको बताऊं, जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको विशेष कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अग्नि शब्द जो है वो विशेष का उदाहरण हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, अर्थ के आधार पर आपको बताना है कि वाक्य का भेद कौन सा है। ये आपको बताना है कि अर्थ के आधार पर कौन सा वाक्य का भेद है। ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, ये आपको बताना है। तो सही आंसर आप क्या हो जाएगा? ये एक इच्छावाचक वाक्य है सर, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कैसा वाक्य है? इच्छावाचक वाक्य, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुआ है? जो शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुआ है वही आपको बताना है, तो जल्दी से बताओ। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऋतु। ऋतु शब्द जो है वो एक स्त्रीलिंग में प्रयुक्त हुआ है, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न में से आपको समूहार्थक शब्द छांटना है, कौन सा समूहार्थक शब्द है? समवाय। समवाय शब्द जो है वो एक समूहार्थक शब्द है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किस क्रमांक में अकर्मक क्रिया क्रिया है ये आपको बताना है। ऐसी क्रियाएं जिनको पूरा करने के लिए बाहरी साधन की आवश्यकता ना हो। वह रात भर नहीं सोया, सोने के लिए बाहरी साधन की आवश्यकता होती नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपकी अकर्मक क्रिया होगी। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यूपी Police Constable के रिगार्डिंग एक बेहतरीन बुक बता देता हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने छब्बीस हजार सात सौ चवालीस पदों पर यूपी Police Constable के पदों के लिए वैकेंसी बहुत ही जल्द आने वाली है, उन्होंने खुद बताया था एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो ऐसे में आप लोगों को ज़रूरत होगी एक बेस्ट बुक की। तो यूपी Police Constable के लिए चक्षु पब्लिकेशन कांस्टेबल भर्ती के लिए बेस्ट बुक लेकर के आया है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगी। यूज़फुल क्यों होगी और ये बेस्ट क्यों है अदर बुक से, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो इस बुक में तीन हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर अब ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए यूजफुल हैं या नहीं, तो आपको पांच सॉल्व पेपर देखने को मिल रहा है जो last year UP police constable में पूछे गए थे। अब यहाँ से आपको ये फ़ायदा मिल जाएगा कि पिछली साल या लास्ट टाइम जो एग्जाम हुए थे वहाँ पे किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो वो यहाँ से पता चल जाएगा आपको, और फिर उसके अकॉर्डिंग आप इनमें से तैयारी कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात क्या है वो देख लीजिए, ये जो बुक है बिल्कुल सिलेबस के अनुसार जो है वो तैयार की गई है, ठीक है, जिसमें सैंतीस अड़तीस सैंतीस अड़तीस क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसकी विषय सूची आप देख सकते हैं, देख लीजिए, जिसमें समान हिंदी के लगभग सभी टॉपिक दिए हुए हैं, ठीक है, समान ज्ञान के सभी टॉपिक दिए हुए हैं, उसके बाद मैथ्स के सभी टॉपिक दिए हुए हैं और रीजनिंग के भी इसमें सभी टॉपिक दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब आप लास्ट ईयर का पेपर देख रहे हैं 2019 का, तो इसमें आपने सब कुछ देख लिया लगभग, ठीक है, लेकिन कुछ डाउट आपके हैं, 150 में से 150 तो आप कर नहीं पाओगे क्योंकि कांस्टेबल में 150 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, वो तो कर नहीं पाओगे आप, कुछ में तो डाउट निकलेगा, तो आप जाओगे सर आंसर की की तरफ। हम आंसर की की तरफ गए। अब जिस जिस भी क्वेश्चंस में आपको डाउट है तो देखो विथ एक्सप्लेनेशन इन लोगों ने आंसर की दी हुई है, तो आप लोग एक्सप्लेनेशन के साथ जो है वो आंसर की दे सकते हैं। तो इसलिए ये यूपी Police Constable के लिए बेस्ट बुक है। आप इसको ऑफलाइन मार्केट और ऑनलाइन मार्केट दोनों जगह से परचेस कर सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। ऑनलाइन परचेस करना चाह रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ्लिपकार्ट, अमेजोन, जहां आपका मन हो वहां से आप परचेस कर सकते हो। जो बुक आपके लिए यूजफुल होती है जिस वैकेंसी के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ, फिर आपकी इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार जरूर से चेकआउट कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि किस क्रमांक यानी कि किस वाक्य में अपादान कारक का प्रयोग हुआ है, ये आपसे पूछा गया है। अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह होता है से, जब से कारक चिन्ह का यूज अलग होने के लिए होता है वहां पर अपादान कारक होता है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट, वह सिंह से भीत हुआ या वह सिंह से डर गया, है ना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किस क्रमांक में वाक्यगत सही विराम चिन्ह है? नारी तुम केवल श्रद्धा हो, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पूर्ण विराम का चिन्ह प्रयोग हुआ है, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसमें आपको बताना है कि किस क्रमांक में आपका वाक्यगत सही विराम चिन्ह का यूज हुआ, कौन से, ये तो वही है, आगे बढ़ रहे। किस क्रमांक में शब्द युग्म का सही अर्थभेद बताया गया है? मरीची और मिरीची, देखो मरीची का मतलब होता है रश्मि और मिरीची का मतलब होता है रवि। तीसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। किस क्रमांक के वाक्य में निजवाचक सर्वनाम है? सब काम मैं अपने आप करूंगा, तीसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तेज गर्मी में चलने के कारण वह फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, सही विकल्प का चयन करना है आपको। तेज गर्मी में वह चलने के कारण वह अचेतन हो गया, चौथा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कई दर्शक गण किस विशेषण का उदाहरण है, ये आपसे पूछा गया है। कई दर्शक गण, तो कई दर्शकगण ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मक्खी शब्द का आपको तत्सम बताना है कि मक्खी शब्द का तत्सम क्या होगा। मक्खी शब्द का तत्सम हो जाएगा मक्षिका, चौथा ऑप्शन करेक्ट। किसका? चौथा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? जो तद्भव नहीं है वही आपको बताना है। साय, साय शब्द जो है वो एक तद्भव नहीं है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जंगम का आपको विलोम शब्द बताना है कि जंगम का विलोम शब्द क्या होगा। जंगम का विलोम शब्द होगा स्थावर, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। शुद्ध वाक्य आपको बताना है कौन सा शुद्ध वाक्य है। मेरे घर के पास हलवाई की एक दुकान है, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा नपा तोला भोजन करने वाला वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? थोड़ा नपा तोला भोजन करने वाले के लिए वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? उसको बोलेंगे मिताहारी। क्या बोलेंगे? मिताहारी। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किस क्रमांक में संधि का प्रयोग हुआ है ये आपसे पूछा है। सही संधि, शिशु प्लस एक शिशुवैक, यही आपका सही आंसर हो जाएगा। दूसरा पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। किस समास का कोई भी पद, जिस समास का कोई भी पद प्रधान नहीं होता है उस समास को हम क्या कहते हैं? भैया जिस समास का कोई पद प्रधान नहीं होता है उसको हम बहुव्रीहि समास कहते हैं। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मछली का आपको पर्यायवाची शब्द बताना है कि मछली का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। मछली का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा आपका मीन, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। जो भाव मन में केवल अल्पकाल तक संचरण करके चले जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम संचारी भाव कहते हैं। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। क्या कहते हैं? संचारी भाव, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। छंद शास्त्र के दशाक्षर किसे कहते हैं? छंद शास्त्र में दशाक्षर किसे कहते हैं? जो आप सोच रहे हैं वो तो है ही नहीं है। छंद शास्त्र में दशाक्षर ला और गा वर्णों को कहते हैं। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। राज्यपाल में कौन सी संज्ञा है? राज्यपाल शब्द में, राज्यपाल शब्द में जातिवाचक संज्ञा है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। पारा ना उतारना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है या उचित अर्थ क्या है? पारा ना उतरना यानी कि अशांत होना। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। पारा ना उतरना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? अशांत होना। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। हाथ कंगन को आरसी क्या इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? हाथ कंगन को आरसी क्या इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता या जरूरत नहीं होती है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प आपको चुनना है, जल्दी बताओ, देखो और फिर बताओ। सिंपल सा क्वेश्चन है। पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प सामग्री का सम्राट, पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निरप नीचे दिए गए विकल्पों में से किस शब्द का समानार्थी है? जिस शब्द का समानार्थी है वही आपको चुनना है। सही आंसर हो जाएगा आपका भूप और महीप, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। ब्राह्मी से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है यह आपसे पूछा गया है। तो ब्राह्मी से देवनागरी लिपि की उत्पत्ति हुई है, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। श्रीलाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया?
तो सही आंसर हो जाएगा विश्रामपुर का संत, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है या रचना किसने की? तो ये रामधारी सिंह दिनकर ने की, पहला ऑप्शन करेक्ट। अज्ञेय को किस कृति के पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, किस कृति के लिए मिला? तो सही आंसर हो जाएगा कितनी नाव में कितनी बार। और लास्ट क्वेश्चंस के निम्नलिखित में से कौन सी मैथिली शरण गुप्त जी की रचना नहीं है? तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे 37 हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी Police Constable के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।